अगर आप अपनी ज़िंदगी को बदलना चाहते हैं तो अपनी ज़िंदगी को बदलें। अपनी ज़िंदगी बदलने के लिए आपको अपने माइंडसेट को बदलना पड़ेगा। अगर आप अपने माइंडसेट को नहीं बदलेंगे तो लिहाजा आप अपनी ज़िंदगी को नहीं बदल सकते। तो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। Welcome to GS Academy YouTube channel. आज का हमारा टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आज हम बात करेंगे आपसे Oxidizing and Reducing Agents के बारे में। जैसे कि हमने ऑलरेडी बात की आपसे ऑक्सीडेशन रिडक्शन की, कि ऑक्सीडेशन एक ऐसा फिनोमिनन है जिसके अंदर कोई एटम, आयन, स्पीशी, कंपाउंड क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को जो है ऑक्सीडेशन में लूज करता है, इलेक्ट्रॉन्स को लूज करता है, कोई भी कंपाउंड, कोई भी स्पीशी, कोई भी आयन, कोई भी एटम। तो लिहाजा इलेक्ट्रॉन्स को लूज करना ऑक्सीडेशन है, या कह लें ऑक्सीजन को गेन करना ऑक्सीडेशन है, ठीक है, या फिर हाइड्रोजन को भी लूज करना ऑक्सीडेशन है। अगर इलेक्ट्रॉन लूज हो रहे हैं तो हाइड्रोजन भी क्या होगा, लूज होगा। ऑक्सीजन को गेन करना ऑक्सीडेशन है, और रिडक्शन इसके बरक्स है। इलेक्ट्रॉन्स को गेन करना रिडक्शन है, हाइड्रोजन को गेन करना रिडक्शन है, जबकि ऑक्सीजन को लूज करना रिडक्शन है। तो लिहाजा रिडक्शन की मैंने आपसे बात की, ऑक्सीडेशन की बात की। अब बात करते हैं हम Oxidizing and Reducing Agents की। तो प्यारे बच्चों, जो Oxidizing AGENTS होते हैं या Reducing Agents होते हैं, इनको कैसे समझ सकते हैं? इनको कैसे समझ सकते हैं कि जैसे नॉन मेटल्स हैं। अब नॉन मेटल्स की ये खासियत है कि they are a kind of a species जो इलेक्ट्रॉन्स को बहुत पसंद करती हैं। Let's say that हमारे पास क्लोरीन है और इट लव इलेक्ट्रॉन्स, तो क्लोरीन क्या बन जाएगा, क्लोराइड आयन बन जाएगा। ये क्या हुई है, रिडक्शन हुई है। ये कौन सा अमल हुआ है, रिडक्शन हुई है। अब हम कहेंगे कि क्लोरीन बेसिकली एक है कौन सा एजेंट, Oxidizing AGENT. अब आप कहेंगे सर ये Oxidizing AGENT कैसे है? जैसे लेट्स से दैट हमारे पास क्लोरीन है और हम क्लोरीन का रिएक्शन सोडियम से करवा देते हैं, तो फिर डेफिनेटली सोडियम क्लोराइड तो बनेगा ना। अब देखें क्लोरीन ने क्या किया, सोडियम से इलेक्ट्रॉन गेन कर लिया। देखें सोडियम की ऑक्सीडेशन हुई है, पता है क्यों ऑक्सीडेशन हुई है? क्योंकि इसने इलेक्ट्रॉन लूज किया। लेकिन क्लोरीन ऐसी वजह है जिसकी वजह से सोडियम इलेक्ट्रॉन लूज किया है। ये एक ऐसा एजेंट है, एक ऐसी स्पीशी है, ये एक ऐसा एटम है, ये एक ऐसा आयन भी हो सकता है, लेकिन मैं एटम की बात करूंगा, अभी ये एटम है। लिहाजा एक ऐसा एटम है जिसने क्या कर लिया है, दूसरे से इलेक्ट्रॉन रिसीव कर लिया है। ये देखें इलेक्ट्रॉन है, इसने रिसीव किया, क्लोराइड हो गया। ये देखें क्लोरीन क्लोराइड हो गया, तो इलेक्ट्रॉन मिला ना उसको, तो कहां से मिला, सोडियम से मिला। तो Oxidizing AGENT है ये। <clears throat> लेट्स से दैट कि मैं हूं और आप हैं, लेट्स से दैट कि आप में से मैंने इलेक्ट्रॉन ले लिया, मेरी खुद की तो रिडक्शन हुई है, क्लोरीन की तो रिडक्शन हुई है, लेकिन ये है तो Oxidizing AGENT ना, क्योंकि दूसरों को तो ऑक्सीडाइज कर रहा है ना ये, तो लिहाजा दूसरों को ऑक्सीडाइज करने वाला क्या होगा, Oxidizing AGENT होगा। तो लिहाजा the species that oxidizes a substance by taking electron from it. या फिर आप कह लें ऐसा सब्सटेंस एटम या आयन जो कि रिड्यूस कर लेता है खुद को। देखें इसने खुद को क्या किया, रिडक्शन की, खुद को रिड्यूस किया है, रिड्यूस कर लेता है अपने आप को बाय गेनिंग इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन को गेन करने के बाद। अब ये एग्जांपल मैं यहाँ पे भी हिट कर देता हूँ कि अब हमारे पास यहाँ पर क्या है, सोडियम है, उसने क्या किया है, क्लोरीन को इलेक्ट्रॉन दे दिया, तो लिहाजा इसकी खुद की क्या हो गई है, ऑक्सीडेशन हो गई है। ये देखें सोडियम क्या करता है, सोडियम बेसिकली इलेक्ट्रॉन को जो है वो क्या कर देता है, लूज कर देता है। तो सोडियम क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को क्या कर देता है, लूज कर देता है। क्या कर लेता है, अपनी ऑक्सीडेशन कर लेता है। सोडियम एक मेटल है, सोडियम क्या है, मेटल है। तो सोडियम खुद की क्या कर लेता है, ऑक्सीडेशन कर लेता है। जब इसने अपना इलेक्ट्रॉन निकाला है, ये निकाल दिया ना, हेड की तरफ लगाया तो निकाल दिया। जब इलेक्ट्रॉन निकाल दिया तो उसने किसको दिया, क्लोरीन को दिया, क्लोरीन गैस को दिया, और क्या बना दिया, सोडियम क्लोराइड। तो लिहाजा क्लोरीन को इलेक्ट्रॉन किसने दिया, सोडियम ने दिया। तो मेटल हुआ ना Reducing Agents. Reducing Agents कैसे हुआ, <laughs> क्योंकि उसने इलेक्ट्रॉन दिया है क्लोरीन को। इलेक्ट्रॉन देने वाली, यानी कि यू कैन से दैट कि ये एक Reducing Agents एक सोडियम है। कैसे है, क्योंकि the species that reduces substance by donating electron, यानी अपना इलेक्ट्रॉन देकर दूसरी स्पीशी को रिड्यूस कर देती है। क्लोरीन की रिडक्शन हुई है ना, क्लोरीन की क्या हुई है, रिडक्शन हुई है। किसने रिडक्शन की है, सोडियम ने की है। तो सोडियम हुआ ना Reducing Agents. अगर मैं आपकी रिडक्शन कर देता हूं तो मैं हुआ ना Reducing Agents. और देखो भाई, जो पेंट लेकर आता है वो हुआ ना पेंटर, आपके घर को पेंट कर देता है। इसी तरह से जो इलेक्ट्रॉन देगा वो हुआ ना, दूसरों को रिड्यूस कर रहा है ना, तो वो हुआ ना Reducing Agents. जो इलेक्ट्रॉन लेगा वो हुआ ना Oxidizing Agents, क्योंकि दूसरे इलेक्ट्रॉन ले रहा है। तो रिडक्शन के बरतरफ ये बात होगी, बरतरफ बोल रहा हूँ, सही लफ्ज बोल रहा हूँ, बरखिलाफ कह लें आप कि मतलब अगर ऑक्सीडेशन है तो ऑक्सीडेशन, Oxidizing Agents क्या करेगा, उल्ट काम करेगा सारे। ऑक्सीडेशन क्या होती है, इलेक्ट्रॉन को लूज होना, तो लिहाजा दूसरी स्पीशीज इलेक्ट्रॉन गेन कर रही है ना, दैट्स वाई Oxidizing Agents के तौर पे काम कर रही है। एक और चले डेफिनेशन देखते हैं। द सब्सटेंस एटम और आयन विच ऑक्सीडाइज बाय लूजिंग इलेक्ट्रॉन। ये देखें ऑक्सीडाइज हो गया हुआ है, ये देखें ऑक्सीडाइज हो गया हुआ है, ऑक्सीडाइज हो गया हुआ है बाय लूजिंग इलेक्ट्रॉन। हेड की तरफ इलेक्ट्रॉन लिखा हो तो लूज होता है ना, टेल की तरफ इलेक्ट्रॉन लिखा हो तो गेन होता है। ये मैंने आपको बहुत दफ़ा बात बताई है पीछे, सो मेरी पिछली वीडियोस भी देखिएगा, बड़ी डिटेल में मैंने समझाने की कोशिश की है। तो इसको कहेंगे Reducing Agent, right. So that's the theory. Metals को याद रखिएगा और यू नो Oxidizing Agents. इसके अलावा मैं आपको एक और बुक में नहीं है, मैं आपको बता देता हूँ, K M N O four, potassium permanganate एक बहुत अच्छा Oxidizing Agents है, के एम एन ओ फोर, ठीक है, दैट इज पोटाशियम परमैंगनेट, मैंगनेट, ठीक है। और मेटल्स तो बहुत से हैं, जिस तरह कैल्शियम मेटल है, सोडियम मेटल है, पोटाशियम मेटल है, यू नो एल्यूमिनियम मेटल है, यू नो गोल्ड मेटल है, सिल्वर मेटल है, ठीक है, आयरन बहुत बड़ा मेटल है, याद रखना चाहिए। इसके अलावा कॉपर भी बहुत अच्छा मेटल है। ये सब मेटल्स हैं प्यारे बच्चों, ये मेटल्स हैं, metals, right. So these metals are basically what? They are reducing agents. और जो नॉन मेटल्स हैं ये क्या हैं? Oxidizing agents. ये आपने बात याद रखनी है। आई होप सो आपको ऑक्सीडाइजिंग और Reducing Agents की कहानी जो है वो समझ में आ गई होगी। So let's do some kind of oxidizing and reducing reactions और उनको समझने की कोशिश करते हैं। सो कंटिन्यू विद दैट। अभी आपको थंबनेल नजर आएगा, उसको देख लें या हमारी इस प्ले।